हेलो चैंपियंस, आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों एसएल चैम्प के एक और नए वीडियो में। और गाइस आप सभी भाइयों को सबसे पहले हैप्पी दिवाली। और गाइस इस वीडियो में कवर करने वाला हूं गाइस आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप का लास्ट मैच, मैच नंबर 45, जो कि इंडिया और नीदरलैंड के बीच ये मैच 12 नवंबर दोपहर के 2 बजे दोस्तों बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेला जाने वाला है। दोस्तों इंडियन साइड से बहुत सारी जो ये न्यूज़ आ रही है कि गाइस मतलब लास्ट जो मैच होगा दोस्तों उसमें प्लेइंग 11 में कुछ ना कुछ चेंजेस होने वाले हैं। देखो यार चेंजेस होगा, बट यार देखो इसके लिए दोस्तों मैं भी श्योर नहीं हूँ कि गाइस चेंजेस क्या होगा, ठीक है। देखो यहाँ पर प्रसिद्ध कृष्णा को और यहाँ पर ईशान किशन को देखो यार टीम में मौका मिल सकता है। तो गाइस थोड़ा सा टॉस का वेट करना, ठीक है। बाकी यार देखो यार कुछ भी चेंजेस हो दोस्तों, देखो इंडिया नीदरलैंड को हराई देगी। तो अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो या फिर अगर आप स्मॉल लीग खेल रहे हो तो दोस्तों आपको देखो उसमें आप पूरा का पूरा प्रेफर आप इंडियन टीम को आप कर सकते हो, ठीक है। गाइस आइए जानते हैं कि इस मैच में हमारी ड्रीम इलेवन की टीम क्या रहेगी। बट उससे पहले भाई मेरे, अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो मेरे भाई टेलीग्राम का चैनल को ज्वाइन करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और गाइस आपको ज्वाइन कैसे करना है तो मेरे भाई देखो जो आप अभी वीडियो देख रहे हो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, यहाँ पर आ, मतलब वहीं पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के टॉप पे आपको हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप जाकर सिंपली आप हमारे टेलीग्राम चैनल एस एल को आप ज्वाइन कर लो। वहाँ पर आपको फाइनल टीम और फाइनल अपडेट आपको सब कुछ टॉस के बाद वहीं पर मैं बिल्कुल शेयर करता हूँ, ठीक है, बिल्कुल फ्री में, ठीक है। बाकी गाइस वीडियो में आपके लिए पिच रिपोर्ट है, स्पेशल बॉलर बॉलर के बारे में मैंने कुछ आ, बता रखा है, उसके अलावा टीम का head to head record, playing 11 और गाइस वीडियो के लास्ट में मैंने गाइस आपके साथ टीम भी शेयर कर रखा है। तो मेरे भाई वीडियो को आप लास्ट तक देखना और बिल्कुल ध्यान से देखना। बस दोस्तों रिक्वेस्ट केवल गाइस आपसे एक गाइस लास्ट है दोस्तों कि अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो मेरे भाई वीडियो को आप लाइक करके स्टार्ट करना दोस्तों, आपका प्यार सपोर्ट मिलता है तो हमें भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, ठीक है। बाकी यार देखो फटाफट से चलिए दोस्तों मैं पहले यहाँ पर पिच रिपोर्ट कवर करता हूँ। गाइस ये मैच बेंगलुरु के चिन्नास्वामी स्टेडियम में होगा दोस्तों। ये ना यहाँ की बाउंड्री है देखो बहुत छोटी बाउंड्री है, आप सभी गाइस को पता भी होगा आपको, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर क्या है कि यार बॉलर की पिटाई बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। लास्ट मैच अगर छोड़ दिया जाए न्यूजीलैंड और श्रीलंका का, जहाँ पर यार देखो बहुत बॉल टर्न हो रही थी, क्योंकि यार देखो उस दिन बारिश बहुत हुआ था, उसके एक दिन पहले भी बारिश हुआ था। तो अगर बारिश होती है तो फिर दोस्तों यहाँ पर बॉलिंग फ्रेंडली पिच बन जाती है। बाकी यूजुअली यहाँ पर बॉलर की पिटाई होती है, ठीक है। लास्ट छः डे मैच का यहाँ पर आप स्टेट्स देख लो, पेसर्स को यहाँ पर चौवन विकेट मिले और स्पिनर को केवल यहाँ पर 19 विकेट मिला है। तो गाइस यहाँ पर क्या है कि स्पिनर के मुकाबले यहाँ पर फास्टर बॉलर ही ज़्यादा विकेट लेता है। बाकी इस पिच का एवरेज स्कोर 240 से 260 के बीच में। बाकी यार अगर यहाँ पर इंडियन इंडियन टीम पहले बैटिंग करती है तो फिर दोस्तों आंकड़ा 300, 350 या 400 भी देखो छू सकता है। बाकी यहाँ पर हिस्ट्री चेक कर लो दोस्तों, देखो वेन्यू पर टोटल 27 मैचेस खेले गए हैं, जिसमें दोस्तों ग्यारह बार बैटिंग फर्स्ट और गाइस यहाँ पर 15 बार बैटिंग सेकंड करते करते हुए टीम ने मुकाबले को विन किया है, ठीक है। वहीं गाइस यहाँ पर जो लास्ट जो आ, मतलब वर्ल्ड कप के जहाँ पर तीन चार मैचेस जो खेले गए हैं, यहाँ पर आप इनका रिकॉर्ड चेक कर लो। जो यार पेसर्स को है ना स्पिनर से ज़्यादा ही विकेट मिला है। आप कोई भी मैच उठाकर आप देख लो दोस्तों, यहाँ पर न्यू न्यूजीलैंड पाकिस्तान के मैच में पेसर्स को छः विकेट मिले थे तो गाइस स्पिनर को केवल एक विकेट मिला था, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के मैच में पेसर्स को चौदह विकेट मिले थे तो स्पिनर को केवल पाँच विकेट। यहाँ पर दोस्तों इंग्लैंड और श्रीलंका के मैच में पेसर्स को नौ विकेट मिले थे तो गाइस स्पिनर को केवल और केवल एक विकेट मिला था। बाकी यहाँ पर जो लास्ट मैच हुआ है श्रीलंका का, गाइस यहाँ भी आप इनका स्कोर कार्ड उठाकर आप चेक कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस आपके लिए बैट्समैन और फास्टर बॉलर आपके लिए मेन चॉइस होने चाहिए इस मैच में, ठीक है। वहीं गाइस यहाँ पर हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करूँ तो गाइस इंडिया और नीदरलैंड में देखो कोई भी है, मतलब मतलब यार इनकी यार कोई आमने सामने यार कोई तुलना हो ही नहीं सकती। दो मैच हुआ है इंडिया और नीदरलैंड के बीच, जिसमें दोस्तों दोनों की दोनों बार गाइस इन इंडिया ने मैच को जीत लिया है, ठीक है। तो गाइस ऑन द फील्ड और ऑन द पेपर यार इंडिया काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है। और रिसेंट फॉर्म भी आप यहाँ पर चेक कर लो दोस्तों, देखो इंडिया यार अभी तक इस पूरे टूर्नामेंट में किसी भी टीम से नहीं आ रही है। और नीदरलैंड यार देखो मतलब पॉजिटिव क्रिकेट के लिए, बट यार देखो अभी तक उन्हें थोड़ा सा और इम्प्रूव करना है, ठीक है। बाकी यहाँ पर यार प्लेइंग इलेवन की बात करूँ यार, देखो प्लेइंग इलेवन में यार बहुत चेंजेस हो सकता है। लाइक अगर यहाँ पर बुमराह को रेस्ट दिया जा सकता है, प्रसिद्ध कृष्णा को देखो टीम में रिप्लेस किया जा सकता है, और ईशान किशन को देखो यार यहाँ पर गिल के जगह पे देखो ईशान किशन को भी देखो यहाँ पर मौका मिल मतलब मिल सकता है, ठीक है। तो ये कुछ चेंजेस मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। बाकी अभी के लिए तो गाइस देखो rohitsharma और गिल है जो ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। नंबर तीन पर विराट कोहली दोस्तों, ये इंडिया का टॉप तीन टॉप ऑर्डर हो गया, ठीक है। बाकी मिडिल ऑर्डर में श्रेयस अय्यर इनफॉर्म प्लेयर, लो, लोकेश राहुल अच्छे टच में दिखा है एशिया कप से अभी तक, और सूर्य कुमार यादव दोस्तों ये तीन प्लेयर आपको मिडिल ऑर्डर में। और गाइस यहाँ पर आपको लोअर ऑर्डर में गाइस जडेजा हो गया, एक लेफ्ट आर्म बैटिंग करता है और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर भी है। उसके अलावा Kuldeep Yadav left arm chinaman bowler, guys इनका वर्ल्ड कप काफ़ी बढ़िया रहा है। और फिर दोस्तों इन इंडियन टीम के तीन मेन पेसर, तीनों गाइस राइट आर्म पेसर हैं, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह। दोस्तों ये तो इंडियन टीम यार बैटिंग लाइनअप। वहीं गाइस कुछ प्लेयर हैं जो कि यहाँ पर बेंच पे देखेंगे, जिसमें देखो हार्दिक पांड्या मैंने गलत नाम ऐड कर रखा है दोस्तों, यहाँ पर आप प्रसिद्ध कृष्णा ऐड कर लेना। तो यार प्रसिद्ध कृष्णा और ईशान किशन को इस मैच में आई थिंक चांस मिल सकता है, क्योंकि लास्ट मैच है और इंडिया यार देखो ऑलरेडी क्वालिफाई कर गई है, टॉप की टीम है, तो कहीं देखो चांस मिल सकता है, ठीक है। बाकी फिलहाल के लिए और स्टार्टिंग और आपको मोहम्मद सिराज और बुमराह का देखने को मिलेगा शुरुआती दस ओवर में। और अगर बाई चांस प्रसिद्ध कृष्णा खेलता है बुमराह के प्लेस पे तो देखो फिर यहाँ पर आपको सिराज के साथ प्रसिद्ध कृष्णा आपको शुरुआती दस ओवर यानी कि पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए दिखेगा, ठीक है। और गाइस लास्ट ओवर में यहाँ पर शमी, सिराज और फिर आपको अगर कृष्णा खेलता है तो कृष्णा, नहीं तो फिर आपको बुमराह ही डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए दिखने वाले हैं। वहीं गाइस यहाँ पर नीदरलैंड टीम की बात करूँ तो गाइस देखो नीदरलैंड ऑलरेडी एलिमिनेट हो चुकी है और देखो यार ये मन चाहे देखो कुछ भी चेंजेस कर सकती है। फिलहाल के लिए गाइस इनके दोस्तों जो मेन टॉप ऑर्डर है दोस्तों वैली बर्सी, मैक्स ओ'डाउड और कॉलिन अकरमैन जो कि एक राइट हैंड बैट बैट्समैन भी है और ऑर्थोडॉक्स ये बॉलिंग भी करता है। उसके अलावा दोस्तों मिडल ऑर्डर में साई ब्रांड जो कि देखो ये मुझे प्लेयर लगा जो कि फॉर्म में है। उसके अलावा best leader right hand batting करता है, राइट हैंड मीडियम बॉलर है, खासकर ये डेथ ओवर में बॉलिंग करने आता है। तो यार बॉलिंग से तो यार इन्हें इन्होंने पूरे वर्ल्ड कप में विकेट लिए हैं, बट यार बैट्स बैटिंग से इन्होंने कुछ अच्छे कारनामे नहीं किए हैं।
और यहाँ पर गाइज स्कॉट एडवर्ड टीम के कैप्टन भी है, विकेट कीपर बैट्समैन भी है, मिडल ऑर्डर में गाइज वो काफ़ी बढ़िया खेलता है, ठीक है। और गाइज यहाँ पर देखो निदा मुरु गाइज आपके लिए थोड़ा सा मतलब एक हटके चॉइस रहेगा, आप चाहो तो आप इन्हें ग्रैंड लीग में भी और स्मॉल लीग में भी ड्रॉप कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों left arm sorry right arm fast bowler Log van Beek, जो कि इनके टीम का मेन बॉलर आप मान के चल सकते हो, और ज़रूरत आने पर ये बैटिंग भी करता है। इनके टीम में दोस्तों दो ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, एक left arm orthodox bowler R van der Merwe और एक guys Aryan Dutt right arm orthodox bowler है, जो कि ये कभी कभी दोस्तों पावर प्ले में भी बॉलिंग करता है। और गाइज यहाँ पर Paul van Markram right arm fast bowler. तो ये होगी दोस्तों नेदरलैंड की प्लेइंग इलेवन। बाकी यहाँ पर कुछ आप प्लेयर देख लो बेंच हैं जो यार देखो इस मैच में यार इन्हें इनमें से किसी को भी चांस मिल सकता है। आई थिंक यहाँ पर जो प्लेयर हैं गाइस नोच क्रोज या फिर दोस्तों यहाँ पर काइल कैलिन, यहाँ पर देखो यार इनमें से किसी को भी चांस मिल सकता है। बाकी यार देखो स्टार्टिंग और फिलहाल के लिए गाइस आपको लॉग वन बीक और पॉल वन मार्करम आपको डालते हुए दिखेंगे। दोस्तों पिछले मैच में आर्यन दत्त ने गाइस स्टार्टिंग ओवर में आ, मतलब फेंका था कुछ ओवर और उन्होंने विकेट भी लिया था, ठीक है। बाकी डेथ ओवर में दोस्तों मेन ओवर बैस लीडे का रहेगा, लॉग वन बीक का रहेगा और पॉल वन मार्करम का रहेगा। बट गाइज आपको यहाँ पर देखना है दोस्तों बेस्ट बेस्ट डी लीडे को ही है। तो दोस्तों ये तो होगी दोनों टीमों की बॉलिंग रोल की बात। वहीं दोस्तों फाइनल टीम की बात करूँ, बट उससे पहले गाइस एस एल चैम्प चैनल को ज्वाइन करना मत भूलना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे, दे रखा है अपने टेलीग्राम चैनल का, ठीक है। तो गाइस जाओ और ज्वाइन कर लो। बाकी यार अभी के लिए मैंने यार पूरा का पूरा प्रेफर मैंने इंडियन टीम को किया है दोस्तों। टीम का कैप्टन मेरा rohitsharma है और वीसी दोस्तों मैंने मोहम्मद शमी को बनाया है। दोस्तों ये पिच यार सॉरी जो गाइज यहाँ की जो बाउंड्री होती है ना काफ़ी छोटी है, तो गाइज यहाँ पर आप चाहो तो बैट्समैन को थोड़ा सा ज़्यादा सपोर्ट करना, क्योंकि यार ये बैटिंग फ्रेंडली पिच है और अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है तो फिर देखो साढ़े तीन सौ चार सौ आंकड़ा भी छू सकता है, ठीक है। तो थोड़ा सा आप इस अंदाज में अपनी टीम अगर आप बना रहे हो तो आप देखो थोड़ा सा सोच के बनाना, ठीक है। स्पिनर के मुकाबले फास्टर काफ़ी ज़्यादा मतलब मददगार रहेंगे। तो अगर आप चाहो तो आप देखो जाडेजा को आप ड्रॉप कर सकते हो यहाँ पर, थोड़ा सा आप अपना बेसिक चीज़ यूज़ करना। बाकी यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आशा करता हूँ कि गाइस वीडियो आपसे भाई को पसंद आया होगा, तो वीडियो को यार लाइक ठोको, चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आपसे भाई को हमारी ओर से बेस्ट ऑफ लक।